बड़ोमार चरोने अमार कोटी कोटी पोनां। मेरा चोटा अवस्ता बाले काल देवगर में भीता है। मेरा सबसे बड़ा जिन्दी का जो उपलब्दी है वह है परम पुझ्यपाद स्रिश्री बड़ा। मेरा जब तीन साल का उमर था, तीन साल, मुझे यह भी नहीं पता था कि बात्रूम जाने के बाद टॉयलेट में कितना पानी लेना पड़ता है नहीं, यह भी नहीं मालूम था। सिधा अमारा devrhar से बड़ा का माकान तीन किलो मेटर दूर में हैं, जहा हम लोग रहते हैं। सथमकां का दिया हुए माकान है", सिसी बड़ा नहीं दिया था, हम लिए अज भी हम लोग फॉह हम लों रहते हैं। वहां जाते थे और फिर उनके साथ पैदल हम लोग ठाकुरबड़ी तक आते थे दोनों टाइम सुबह साम यह हम लोग का आदर उसके बाद कुछ दिन बाद बाद गाड़ी में आने लगे तब हम लोग सीधा ठाकुरबड़ी जाते यह बच्पन से लेके और लगबक 16-17 साल जब मैं दिली नहीं आया मैं सी शी बौर्ड़ा का वो जो चौकार ता उसके दाइने तरफ वोने में आप लोगोंने बहुत लोगोंने सुना होगा पंडिद्धा वो पंडिद्धा के सामने गें मैं बैठता है मेरे सामने बैठते थे आप लोगों ने बहुत उनका नाम सुना होगा आज भी वो जिन्दा दादा के साथ ही रहते हैं क्रिपाशिंदु रुखिद्धा शुबाज दा यह लोग मेरे सामने बढ़ते थे बॉर्दा जो बोलते थे वह इन लोग नहीं मेरा जिन्देगी में इ जोबना उनके साथ भूमने जाना उनके साथ जोनामिरे को दोस्त बोलके करते हम लोगों बॉन्दू बोलके क्लंओंगे और किसी भी हम कैसे खेलेंगे कैसे पढ़ेंगे गेस वूंटेंगे कैसे बोलेंगे कैसे कैसे करना है कैसे नहीं करना है कौन चाइब एक चीज जो भी आज अमारे अंदर रहे वह सिसी बड़ा ने हमें सिखाया कि यहाद लुदेंगे एक दिन मेरे को बोला प्रभु कोलेंग यही जिन म Collins पिरहते उटीज और उट सामको य॥ तो सभी हैं कि तो बैर को उनकि से मांग टो मैं to आकिकες में तो प्रसूसम पूछ य०। तो उन्होंने पापा के तरफ देखू बढ़ा के लगा तो उन्होंने भी एसे पी तो मुझे भी आयसे पीलाना सिखा और बोला सुन दादी ही को बोलना मेरा दादी मेरे को ले को बढ़ां मेरे दादी को बोलना घर में छोटा सा ग्लास खड़ित देगा और रोज बाएं हाथ के तरफ ग्लास रखने उपर से पीने अब मैं आप लोग को इत दो बात मिलाता हूं जरा समझीएगा सिसी ठाकुर बहुत बड़े डाक्टर थे होमेपती इतने बड़े डाक्टर थे कि दूर दूर तक लोग आते थे उनके पास और उनके घर के बाहर बैठ जाते थे जब तक ठाकुर ना देखे जाते नहीं ते दो-तिन दिन बाहर शोके रहे ऐसे हालत हो गया फिर ठाकुर जीन और छोड़के उन्होंने मानव जीवन को कैसे सुधारा जाए क्या करने से हम बीमार ना पड़े क्या करने से हम और उन्नत जीव लाइफस्टाइल चल पाए किस तरह से हम रोक से मुक्ति पाए पब्रिति से मुक्ति पाए हमारा जिंदगी का चलन अच्छा हो उनके पर बोलते रहे और लास्ट में आचार जो प्रोथा देके बोला मैं तो बोला लेकिन मुझे मालूम है तुम लोग भूल जाओगे क्यों बूल जाओगे हुआ यासा था एक दिन सिसी ठाकूर मैं बाबाएदय के बारे में आता बोलता हूं इंतिजर कीजिए एक दिन उनका पैड टाच करके जा रहा था जैसे चुम्बन कर रहे हैं वह भीवत्सो पद्धा ठाकूर जी को बोल रहे थे पुरुषत्तम तुम मुझे स्नीक्द करो शांत करो शितल करो क्यों क्योंकि मेरा विद्धन सी रूप है मैं बर्सा में इतना फैल जाता हूं कि बहुत ब पुरुषत्तम होई पे बैठे वे थे और कुष्टि आप और पापना के बीच में जो स्थिमार वगएरा जाते थे मेरे पभू बैठते के बालत के तरह उसको दर्शन करें इतने में कोई बंदा आके ठाकूर जी के कान में कोई बात बहुत खुब दो बहुत गुसा हो गय और पद्दा में जाब दे दिए बोला मैं अपना शरीर को तैग रहा जाब दे दिया उन्होंने पद्दा में पंद्रा मिनिट हो गया प्रभू निकालके नहीं आ रहे अब गोसाईदा अनन्तोदा बाकी लोग जितने भी वहां पे थे सारे जाब आदा घंटा ढूंडने के बाद ठाकूर का सरीर उन लोग ने उठाके ला अच्छे ता नवस्ता में ठाकूर जी पड़े हुए थे और कुछ दिर बाद उनका गयान वापस आया जब गयान वापस आया तो साड़े भक्त वहां पे जितने भी थे पंद्रा भी साड़े रोने लग और रोके बोले हे पुरुसत्ति हे पढ़म दयाल हे प्रेमों हे जुग अवतारी हम तुम्हें बहुत कष्ट देंगे आप जो ब कि आप आइंदा हमें छोड़के नहीं जाएंगे आपको कितने भी कष्ट हो वो कष्ट में आप हमें सिखा दीजिए हम कोशिष करते रहेंगे लेकिन आप हमें छोड़के मत जाईए प्रभू उस दिन के बाद छोड़के नहीं है कभी जब उनका नर देओ नर लीला खतम ह तब हूँ हमें छोड़के गए शरीर अबस्ता को खली छोड़के गए आज भी हमारे प्रोभू हमारे साथ है अनंत समय तक आप लोग को पभोग कर सकते हैं तार प्रेम तार आशिरवाद तार मोंगल कमोना हर बात में अगर निठोल प्रेम विश्वास रहे अखंट भोग अजय को नाम था चारू सरकार दा ठाकूर जी का प्रभू चोटन जी का बंग्षो का भुक्त से दिख्चा लिया हुआ उनका नाम था जयसोदा गोस्चा में वो चारू दा सरकार दा एक ठकपर मार दिया उनको प्रभू को आके जिसने पोला बहुत दूख लगा प्रभू बोला कैसे कोई मेरे आदमी मेरे 400 साल पूराना जो मेरा भी रूप ता कोई कैसे मार सकते हैं प्रेम का अवतार उव थे प्रेम के अवतार ये भी थे वह नखत्आ नान्ध प्रभू गोसाजीते अस्त्र नहीं खाली प्रेम का बाद, शिस्षी ठाकुर्कल जुग में कभी भी आस्त्र सस्त्र कोई भी कुछ दंड नहीं पकड़े, उन्होंने भी बोला, अगर आदमी को तुम्ही आदमी बनाना है, तो प्रेम का बाद बोलो, उनको सेवा दो, उनका साथी बनो, तब भी जाके आप प्राणे रेठा कूर्ण, एलो नो तून व्रिन्दा बोने ब्रिंदा भोने प्राने रिठा कुड एलो नो तून भिंदा भोने प्राने प्राने प्रान लेगे छे रॉंग लेगे छे मोने मोने यह बहुत बढ़ा कितना है बहुत के समने आप लोगों ने बहुत सुना हो यह से सिठाकूर हमेशा जीवन और ब्रिद्धि का बात करते हैं मैं जब क्लास फाइब में था हमारे साथ आए और इंगलिश मिडियम में पढ़ते थे और आज आप लोग और बाद बताऊंगा तक पड़े जिन्हों ने कभी बंगला पढ़ा नहीं सेंट फ्रांसिस स्कूल में जहां पर बंगला क्या होता हैं नहीं मालूम हमेने गर्पी हमाइले साहbot पर उनों करूंगे जान करें कि धिस्टिंग्शन गभी उन्हें को मेरा दोस्त मत बोलईगा यहां झास्ट यहयोत मेरा बहुत जन्म मेरे प्रभू है वो हम उनको कभी भी दोस्त नहीं मानते हैं वो मेरा प्रव मैं उनका प्रम भक्त की कैसे कैसे आप लोगों को बाद बताओं स्कूल के लाइप में मैं अपने आखों से देखा हूं मेरे दोस्तों को अपना टिफिन खिलाते अपना पैसा जैसे ठाकुर जी का रूप मैंने खुद देखा हूं अपना पैसा देते थे ले किताब खड़ी ले ये खड़ी ले कपड़ा खड़ी जो मम्मी उनको देते थे प को सुनाओंगा एक दोस्ता पड़ाई लिखाय में बहुत ही कम जोड़ था कभी भी सरका पड़ाई वो नहीं कर पाते सार उनके पीछे में डंडे से मरते उनको दूख होता था बहुत दूख होता था हमें पता नहीं हमें क्या मालों आज जब मैं उस बात को समझता हूं मेरा अब पड़े ना बाबाईदा उसको सिखाया ऐसे पड़ ऐसे पड़ ऐसे पड़ चतिस तरीका बताने के बाद थोड़ा सा लेकिन फिर भी क्योंकि पड़ना तो उसको है नहीं खिलना था गप्पे मानना था घूमना था जब सर पड़ाते थे तो अब उसका पीचाई अब बाबाईदा मैं यह निए बताओंगा कि कैसे उन्होंने क्या तडरीक चैसी तरह से बस थाकुर जी का रिद्टिक है वो लरकाज उसका नाम दुलाल चंद्रसाइब है सांति मए है बोडि संकर है वो लोग सब रिद्टिक है कोई विरभूम में रहते हैं कोई स्रीपुडा में रहते हैं कभी आप लोग को मिल जाए तो पुछना तुम लोग को कैसे बबाईदा ने मैंने उनको क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन, टेबिल टेनिस, कुछ भी खेलते हुए, जो मैं बड़ा-बार खेलता हूं को, बड़ा-बर, स्कूल लाइब से लेके क्लाप प्रियोड तक हम लोगों ने एक साथ खेलने गए, दूर-दूर, देवगर के गाउं, सहर, ज करते थे बाबाईदा, उतना ही धुआदार बैटिंग करते थे, रोक के खिलना उनको नहीं आता, जैसे हरब गेंद को चक्का या चोका मारने, इस तरह से बैटिंग, उतना ही तेज बॉलिंग, फुटबॉल में इतना, इतना अदम्मों उनके साथ, वो था, मतलब एनरजी 90 minutes continuous ball को लेके दोर के माते के, मैं कोई बना के आप लोग को कहानी बोलके उनको बढ़ा करने का कोशिस नहीं करूंगा, यह मेरा आदत नहीं है, वो जानते हैं, मेरो को बोलते हैं, उनके सामने भी आज जो बैटे रहते हैं, कुछ बोले, मैं बलता हूं, देखो उनको चरान बोल प्लेयर था, मास्टर एक दिन स्कूल बोल में हम लोग उस ताम स्कूल छोड़के जाएंगे, तो प्लैन हुआ कि आज हम लोग सब नोटीस बोल में कोई ना कोई एक कहानी लिखेंगे, कवीता लिखेंगे, कोई खेल के उपर, कोई किसके उपर, बाबाई दा चार ला प्लेशी के अंदर कतिपाय लर्का बहुत बदमाशी कर रहा है, मैं देख भी पा रहा हूं, लेकिन मैं उनको कुछ बोलने ही पा रहा हूं, और मैं बोलना भी नहीं चाहता हूं, ये चार लाइन का उन्होंने लिखा, मैं समझा नहीं उस दिन, कि तुम तो सब हो, लेकिन ये बदमाशी कर रहे हैं, तुम क्यों घुश के नहीं बोलोगे, क्यों नहीं बोलोगे, फिर जब मैं बड़ा हूआ, तब मैं समझा, कि उन्होंने उस बाले जीवन का जो रस है बच्चों के अंदर, जिसको वो उपभोग करना चाहते हैं, मैं उस उपभोग में बाधा न सिन्ने की भर, वो लड़का मुझे प्यार में बंदे रहेंगे, आज भी मैंने बोला ना वो स्कूल लाइब का बंदा, जो हमारे ठाकुर जी का दिक्षित भी नहीं ते ऐसा लड़का, सावनी स्कूल में पढ़ते हैं, आज भी याद करते हैं, आज भी आते हैं, आज भी म मैं पिछले साल देव घर गया तो बोला, ए ठाकुरेर कोता किरूं भावे बोली से, आला मांगे बोई पोड़े ची जो तो टा भूजी, सिसी बड़ा जा भावे बोलते बोले चें, दादाओ जही भावे बोलें, बोही भावे ही बोली, हाँ, एही भावे बोली, आर सोन अ आगे लगाँा, क्यों? आगर घुजब हुआ इसलिए लगा, ना ना ना, इसलिए नहीं लगाएगा खुजब हुआ नहीं है, इथी लगाएगा जो तो ते स से बीबी गो falar करते हैं, और वो से पिरहों से ःंट दिआए तून्ही लगा लिए लिए झाकुरी को प्यार बात जो है ना वो सेंट के तरह तो उसमें मधूम आए गंदो उसमें मिश्टता आएगी उसमें भालोबसा आएगी उसमें प्रेम आएगा उसमें निश्ठा आएगी मैंने पर नाम जें बोला कि मैं Sisi Barda के हात में ऐसा कोई भी समान है जो मैंने नहीं खाया, ऐसा कोई भी भी Baustler नहीं जो उन्होंने मुझे नहीं दिया, ऐसा कोई भी khen splash जो मैं उनके साथ नहीं खेला हूं या उन्होंने मुझे नहीं सिखाया फुटबॉल चुडू बासंती क्रिकेट बॉलीबॉल टो पिट्टो बॉल सब खेल के बढ़ोमा के घर में बैठते थे हम लोग जोती अस्रम के बार खेलते थे तो उठके आ जाते थे ऐसे खेल ऐसे ख मुझे नहीं मारना है पैर में मारो या पीट में मड़ो और बॉल का भाड़ी कितना होगा ओजन ज्यादा नहीं मैं क्या बतो मैंने बोला ना अगर मैं लिखने जाओ वह सारे चार-पांच किताब हो जाएगे तब क्या हुआ कि साम को उनके हाथ से कभी लूची कभी पूर कि अनंद बजर में उनके साथ भोग को साथ गवर्न कर चुगा तब तो आनंद बजर मौनमनी दाम के अंदर छोटा सा एक तीन का वह होता था आप में से बहुत लोग खाया हुआ हूँ पुझ्योपात दादा के हाथ से भी मैं खाना खाया हूँ कई बार बाबाईदा के घ अधियर में पिछले साल गया बोड़ा निमा कहते हैं वेदो बोड़ा निमा इतने खाना ला दिया मैं उतना खाना तीन दीन में खता हूँ जितना उन्होंने लाके दिया भगवन मैं जूटने बोलता हूँ कभी भी आदत नहीं है मैं बोला बोधी एक ग्लास पानी देद पानी क्यों पिएगा खाना मैंने बोला आप दे दो आपका अनुरोध है मैं वह खाना पानी से गिल-गिल के गिल-गिल के खाया क्योंकि इतना ज़्यादा वहां पे भीवा एक दीद मेरा मन किया बाबाई देख्यात में स्कुल लाइप में तो बहुत कुछ खाया पिछले मेरे प्रभु बैठा हुआ है कुर्सी पे ग्रीन हाउस में उदर दुर्गापुजा चल रहा है अस्टमी के दीन है मैं पूंचा ही था देवगर पूंच के अपना कप्राव बदल के गया उनके पास बैठा देखा के लब बैठा हुआ है इतना में आप लोग जानता है मु जालमुरी जालमुरी और जो चना चुर बना चुर आप लोग के महां पे बोत फेमस विखता है उरिषा में उनी के दुकान से लाके उरिषा का दुकान वां लगता है लाके बावाईदा को दिया और मैं ट्रेंट से उतर के कपड़ा उपरा छोड़ के आयता भूग बहुत मैं ने बोला तक नहीं मन मन में सोचा था यह चोटा बुद्धी वेदोबाने का अंगली मन मन में सोचा कि प्रभू आगर थोड़ा साद तूरंत उड़ा प्रकेट मेरे हाथ में दे ही मेरों को आंक में आशू आ गया मैं बाहर आ गया तूरंत पहले दो चार मूट खुद पिर वहां पे जितना लोग बैठे हुए थे सब को थोड़ा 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 बाढ़ दिया कि प्रभू का पसाद है खाऊ तो यह तो हम लोग है अभी मैं जब रित्तिक बना भी नहीं था बहुत पहले का बात एक दिन बोला किये मैं पीछे खड़ा था उनके पीछे उस स सब्सक्राइब करने लगा यहां पर बैठके मैं कैसे सब्सक्राइब देता हूं कि आप लोग मनेंगे नहीं मैं तो सिसी ठाकुर जी ने मेरा नाम रखा है मैं अग्या तो अवस्ता में सिसी ठाकुर जी को देखा था मेरा उमर कुछ एक डेर साल होगा 1967 मैं बढ़न हूं 69 ठाकुर जी का आप लोग जानते हैं दो साल के उसी उमर में उन्होंने मेरा नाम रखाता वेदो बने सिसी ठाकुर का दिया हूँआ मेरा नाम है और उस नाम का भी बहुत कानी है वो भी कभी सुनाएंगे आज नहीं तो मेरा प्यक कर पने लगा जब उन्होंने बॉला कि मैं सवस्तरी दूंगा तू देखेगा मुझे लग रहे कि ठकूर जी मैं क्या सज्तरी मेरा नियान ौक त्te के बाद मैं जब भी जोस्तों नहीं देता हूं ऐसा तो हो नहीं पाता है पोशिस करता हूं कि जैसे प्रभु ने सिखायता उस तरह से अधिन का बात है शिसी ठाकुर बैठे हुए थे पाबना में और हमारे उस पाबना में एक इस कॉलेज था उस कॉलेज का एक सीख्चक थे उनका नाम था सुबोध दाज गुपता जी बहुत अच्छा गाना भी गाते थे इंग्रेज का टीचर था दादा मेरा पास मेरे खेल स पांच मिनिट टाइम है मैं खतम कर दूंगा उससे पहले तो उन्होंने एक गाना सुरू किया रति सुको सारे सत्म भी सारे मदन मनों हरो बेशम नपूर नितम भी नी गमर बिनम वलों अनुसरों उपहंग हिदायां तो यह जाएदेब जी लिख रहे थे गित गविंदम औ और यह कहानी लिखते हुए जाएदेब जी यहां पर रूख जाते हैं तो क्यूंकि इस जागा पर थोरा सा बासोना का भाव लेकिन गोपी जो होता है गोपी का मतलब होता है जो अपना रिदय के ऊपर होता है रिदय मतलब उनके सडीर में और कुछ नहीं रहता है खली प् तब उनका मतलब होता है उनी मुखोयो भी सारे ओठे बासी बारे बारे नालो की सोरो साजे मदोनो मोहोन तोड़ीते नितंबिनी बायू बेगो बामीनी करो तरे ही दोयते ओनु दामोन करें मेरा काहानीह नहीं है जब जब वो यह गाना गा रहे थे तब वह देख रहे है और ठापुर जी को पदागात्द कर भक्त के आख में आसु आगया तीन बार गाना रुपके छोथी बार गाना-गाई फीर देख रहा है वैसा सी भग गाना रुक्ते दिख्चित नहीं थे उस सुपाफ जी कहता है मैं तो आपका भड़्या उत्तर आता है यहां फिर अइसे हो उत्तर तेन मेन बाद पाबना जाते हैं ठाकुर जी कहते हैं अब यह पत्निक पत्निक प्लीज आप यह गना मत गईएगा आप से अनुरोध है ठाकुर जी उनको बोल रहे हैं आप आप से अनुरध है ि अप उससे अच्छा कवीर का दोय काढ़ि और कवीर का दोय में इस्षर विरह के भाव है लेकिन उसमें zac भाव होता है वो पंच नंदा एक दिन ठाकुर जी को बोला है, ठाकुर जी आप रात नहीं, दिन नहीं मेरे पास लर्की लोगोर भेज देते हो पराने के लिए, आपको एक एक बाजे भेजते हो, कभी मेरा हिदाय पडिवरतन हो गया, कुछ हो गया, तो ठाकुर कहता है, सुन, पंच कि आप जो आपके अंदर का बीस को मुझे निकलने के लिए भीजना पड़ता है तब उन्होंने समझ गए आगे पंचनंदर का साधी भी होता है एक दिन किसी बाद को लेकर पंचनंदर ठाकुर के अपर अभीमान हो जाता है प्रभु और भक्त का लिला होता है और लिला में सन्थन धूंतर के अभी आफना फिठन रक्रागान किसी बादार प्रभु और जीनibtा याता है ऑपुर इदने लेन, कि गं मेर दो लेते आने हैं imperatorु है कि बतना और पूर्वर लिला, और पूर्वर दिश्वो जारासे दिन देखने चलें तर अ जानें? और जुले कोला हैं हैं स्वें होकता ध्यर्वर धू मुलसा झे द curated Ketarad Igoria'ds अगर आप लोग उनके पती उस तरह से भक्ती निष्ठा रोज सुबे नियम से रोज सुबे नियम से हे प्रगु आप मेरा इस्टोविती क्रिपा करके ग्रहन किजिए इतना ही बोलके तुमारा विआ सुबर मेरे अंदर पुर्णों जरूर बोलिये और देखिए क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या पाएंगे क्या क्या पाएंगे रावर केला के समस्त भक्त बिंदो को मेरा रान अंदी तो जय गुरू सुस्त शुदिर को जिपन पर्थना करता हूं शर्वे भद्धानी पस्षंतु शर्वे संतु निरामया शर्वे चा सुकिन संतु माकस्ची द्धुकमा बवेत जय गुरू बंदे पुरुशोत तमाद जय गुरूदा खुब सुंदर भाय भक्तव है आप रखे इतना दिन को बाद भक्तवों के साथ हमारा मुलाकात हुआ आपकी बात तुन्ने को मिली और यह हमारा परम सौभाग्या है आपके साथ आपके साथ आप उतारती पुस्पार हो मोंकरी आईशे आपको बावाज ज हुड़े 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 है आओ